Hello friends, hello mothers, how are you? मेरा नाम है दीपिका। आज का हमारा टॉपिक है बच्चे को रोड क्रॉस करना कैसे सिखाएँ। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। आज के इस टॉपिक में बताएँगे बच्चे को रोड क्रॉस करना कैसे सिखाइए। देखिए, हमारे बच्चे हाइपर हैं। किसी बच्चे में हाइपर एक्टिविटी होती है, किसी में नहीं होती है, किसी का आई कॉन्टैक्ट अच्छा होता है, किसी का नहीं होता है। हर चीज़ की इंप्रूवमेंट आने में टाइम लगता है, लेकिन हमने बच्चों को अंडरस्टैंडिंग देनी है कि रोड कैसे क्रॉस करते हैं। जब बच्चा रोड क्रॉस करता है तो आप देखिए, आप उस टाइम उसे क्या बोलते हैं? मत भागो, देखो कार आ रही है, तुम्हें लग जाएगी, तुम गिर जाओगे, मेरी बात सुनो, आराम से खड़े हो जाओ, क्यों नहीं खड़े हो रहे हो? देखो वो दूसरा बेबी भी तो खड़ा है ना अपनी मम्मा के साथ, तुम क्यों नहीं खड़े हो रहे हो? इतना कुछ हम एक साथ बोल जाते हैं, उसे समझ नहीं आता है। अभी उसकी स्पीच डिले है, अगर स्पीच है तो सम वर्ड्स हैं, कुछ वर्ड्स नहीं हैं, अंडरस्टैंडिंग की कमी है, बॉडी में वीकनेस है, विजुअल स्ट्रीमिंग प्रॉब्लम है, ऑडिटरी प्रॉब्लम है, बच्चे को सेंसरी इशू डिसऑर्डर है, सो मेनी प्रॉब्लम्स। तो हमने बच्चे को जो है अगर रोड क्रॉस करना सिखाना है, उसके लिए सबसे पहले आप बच्चे की समझ को बढ़ाइए। समझ को आप कैसे बढ़ा सकते हैं, देखिए आप किसी भी ग्रॉसरी शॉप पर जाइए, ऐसी शॉप पर जाइए जहाँ पर सामान जब मिले तो वो आपको एक स्लिप काट के दें पहले। मान लीजिए बच्चे ने कोई सामान लेना है, मान लीजिए बच्चे को फ्राइज़ ही पसंद है, तो आप मैकडी जाते हैं और बच्चे को वो आप पेमेंट करते हैं तो वो आपको रिसिप्ट दे देते हैं। रिसिप्ट लेने के बाद आपने वो रिसिप्ट बच्चे के हाथ में पकड़ानी है और उसको बोलना है वेट, वेट, वेट करो। वेट आप उसे ज़्यादा मत करवाइए, एक मिनट में फ्राइज़ ईजिली मिल जाते हैं, तो एक मिनट का वेट बहुत मुश्किल से वो करेगा, लेकिन आप उसे बार बार बोलेंगे वेट करनी है, अभी आपका नंबर आएगा। वेट, वेट, वेट पे ज़्यादा फोकस करना है ताकि उसको समझ आए कि वेट का मतलब होता है कि वेट करो और फिर मिलेगा। देन वो रिसिप्ट आपने उसके हाथ से दिलवानी है और उसको प्राइज़ मिलेगी। वो समझ जाएगा कि रिसिप्ट दूंगा और मुझे चीज़ें मिलेगी, क्योंकि बच्चे अपनी चीज़ को लेने के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होते हैं, बहुत ज़्यादा। उनको ये जो उनको पसंद है ना, आप वहाँ से पॉइंट उठाइए कि मुझे ये चीज़ चाहिए, मुझे ये चीज़ खानी है। अगर उसको जो भी चीज़ पसंद है तो वहाँ से उसको वेट का कंसेप्ट आएगा, वेट का मतलब पता चलेगा और थोड़ा सा सब्र करने की आदत आ जाएगी। दूसरी दूसरी चीज़ आप देखिए, एक तो आपने उसको पहला समझाया वेट। अगर वो भाग रहा है, वहीं पर वो भाग रहा है, तो आप उसको बोलो डोंट रन, भागो मत, चीज़ी मिलेगी, वेट करो मिलेगी, नो रन, नो रन, भागना नहीं है, जो भी आपकी लैंग्वेज आप यूज़ करते हैं, इंग्लिश, पंजाबी, हिंदी, जो भी है। तो इस तरीके से आपने उसको दूसरा कंसेप्ट देना है कि भागना नहीं है, तभी चीज़ी मिलेगी। तीसरी चीज़, एक आप उसको ये बताइए, घर पे आप चाहे प्रिटेंड प्ले करिए, या कोई भी एक्टिंग करिए घर के दो तीन मिल के, जैसे कोई गिर जाता है, उसको चोट लग गई, या जिस तरीके से अगर बच्चे के अंदर इमोशंस है तो उसको पता है अगर वो गिर जाता है और उसको चोट लग जाती है तो आप उसे बोलते हो कि हाई हो गई, उसको हाई पता है, या उस चीज़ को वो सच में कहता है चोट लगी है, अगर वो पूरा वर्बल है तो आप उसे उस तरीके से एक तो ये बताइए चोट लग जाएगी, चोट लग जाएगी नहीं, हाई हो जाएगी नहीं। तीसरा कंसेप्ट उसको थोड़ा सा ये लैंग्वेज समझाइए। फोर्थ में आपने कार बतानी है, कार होता क्या है, कार भी उसे पता होनी चाहिए, कार आ रही है, ट्रक आ रही है। ये एक प्रिटेंड प्ले कीजिए, देखो कार आ रही है, इधर से गुड्डा लेके जाओ, वो देखो रन रन करता गया कार पे, वो गिर गया और उसको हाई हो गई। हाँ क्या होगी, हाई हो गई, चोट लग गई, उई वो क्राई कर रहा है, ओ इस तरीके से। इन तीन चार चीज़ों की सबसे पहले आप बच्चे को आदत डालिए। मेरी बेटी को फ्राइज़ बहुत पसंद था तो मैं मैकडी जाती थी, तो मैंने ट्राई किया, उसको स्लिप दी और मैंने उसको बोला वेट करो, वेट करो, वेट। उसको वेट से समझ आया कि मुझे वेट करनी है, then मुझे फ्राइज़ मिलेगी। मैं बोलती थी पहले वेट फिर फ्राइज़। मैंने हर चीज़ के लिए सिर्फ दो कंसेप्ट रखे हैं। वर्बली मैं उसको समझाती हूँ क्योंकि मुझे उसकी रिसेप्टिव लैंग्वेज अच्छी करनी है। हम भी सुनते हैं, किसी की बात को सुनते हैं और समझते हैं और उस काम को कर देते हैं। तो मैं उसको अब भी आज तक मैंने अभी तक उसको विजुअली ऐसा कुछ नहीं बना के दिखाया कि फर्स्ट you can ये then ये। मैं सीधा बोलती हूँ पहले नहाना है तो पहले ये करना है और फिर ये करना है। इस सेम वर्ड को, सेम लाइन को आपने कॉपी करना है बार बार, आपने चेंज नहीं करना, ताकि उसके दिमाग में पहले वो फिक्स हो जाए कि ये कह क्या रहे हैं। उससे पहले बात समझनी तो आए। बहुत सारी बातें समझने के लिए तो बहुत समय पड़ा है, हिंदी में समझनी है, पंजाबी में समझनी है, इंग्लिश में पढ़ी है, बहुत उम्र है, सीख जाएगा आराम से। लेकिन पहले जो स्टेबिलिटी लेके आनी है उसकी समझ पे लेके आनी है, ताकि उसको हमारी पहले और फिर की इतनी बात को समझ आना स्टार्ट करे। तो आप ये देखिए, एक रोड क्रॉस करनी सिखानी है तो इस तरीके से आप करेंगे तो कोई मुश्किल नहीं है। मैंने ये कुछ ऐसा प्लान करके नहीं किया था, जैसे मैंने उसको वेट करना सिखाया, देन एक दिन वो गिर गई तो मैंने उसको बोला हाँ हाई हो गई है आपको, हाई हो गई। जैसे वो घर में भाग, don't go, भागना नहीं है, गिर जाएगा, नो गिर जाएगा, हाई हो जाएगी। हाई का समझ आया, भागने का समझ आया। आप एज ए वर्ब में भी उसको समझा सकते हैं, रन क्या होता है, वर्ब्स की प्रैक्टिस कराते हुए। तो इस तरीके से तीन से चार चीज़ों का थोड़ा थोड़ा कंबाइन करके आप उसको एक सिचुएशन समझाइए। वेट का मतलब समझ आना चाहिए, कार क्या होती है, हाई क्या होती है, भागना नहीं है, गिर जाओगे, दो मिनट रुको। और अगर जब आपको लगे कि आपका बच्चा कहीं बाहर है, आपके साथ ज़्यादा भाग रहा है, हाइपर हो रहा है, तो आप उसकी कलाई को थोड़ा कस के पकड़ लीजिएगा, बच्चे को थोड़ा डीप कंप्रेशर मिल जाता है और वो थोड़ा सा रिलैक्स फील करता है। आप देखिएगा इससे बच्चे को बहुत आराम मिलेगा। और ये चीज़ें करेंगे तो उसकी अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी, तो वो देखिएगा डेफिनेटली वो एक बार एक मिनट के लिए तो आपके साथ ज़रूर एक दो मिनट का सब्र रखकर जो है रोड क्रॉस किया करेगा आराम से। और अगर आपको लगे रोड क्रॉस करते हुए एकदम से भाग रहा है नहीं, तो आप उसकी कलाई को कस के पकड़ लीजिए और डीप कंप्रेशर दे दीजिए, देखिए उसको आराम मिलेगा और वो बिल्कुल नहीं भागेगा। फिर भी कुछ बच्चा करता है तो धीरे धीरे उसकी समझ के साथ वो करने लग जाएगा, लेकिन पहले अंडरस्टैंडिंग तो बनाइए। आप क्या कर रहे हैं, मेरी एक फ्रेंड है, उसका मैंने सेम एग्जांपल देखा, वो मुझे बोल रही है कि तेरी बेटी तो बहुत अच्छा हाथ पकड़ के चल रही है, बट मेरी बेटी, मेरा बेटा ऐसे नहीं कर रहा है। तो मैंने उसको बोला, देख तूने एक ही समय पे कितनी बातें बोल दी उसको बस स्टैंड में, मत भाग, देख मिष्टी भी तो खड़ी है, वो कैसे कर रही है, वो ये कर रही है, वो ये कर... उसके ऊपर से निकल गया, उसके ऊपर से निकल गया सारा कुछ बच्चे के। उसको थोड़ा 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 करके आप देखिए दीजिए। वही मैंने कल भी एक एग्जाम्पल में बोला था, थोड़ा थोड़ा गुड़ खिलाइए, बहुत ज़्यादा खिला देंगे तो मुंह भी कड़वा सा लगेगा, बहुत मीठा खा लिया, बहुत ज़्यादा कुछ दे देंगे तो हर लगेगा यार बहुत ज़्यादा हो गया। हम भी इंसान हैं, हम भी अब अपने अपने आप को लीजिए, हम कैसा फील करेंगे। तो थोड़ा थोड़ा करके थोड़े थोड़े शॉर्ट सेंटेंसेस में समझाइए। जब वो चार छोड़े थोड़े थोड़े समझ आ जाएंगे ना, तो वो थोड़ा लंबी बात भी समझने लग जाएगा। मत भागो, हाई हो जाएगी, कार आ रही है, लग जाएगी, तब ये चारों चीज़ों को आराम से समझेगा। आप ट्राई करके देखिएगा। Thank you so much.